राजधानी patna इस वक्त भीषण ठंड की चपेट में है और patna के लोगों को पिछले दो हफ्ते से ठंड से कोई राहत नहीं मिली है। हालांकि 22 जनवरी को patna में धूप निकली थी, लेकिन आज फिर से कोहरे का एक का एक मोटा आवरण राजधानी patna में देखा जा सकता है। ठंड काफ़ी ज़्यादा है और इस वक्त patna का तापमान तकरीबन जो है वो सात से आठ डिग्री के आसपास है। एक तरफ शिक्षा विभाग जहां स्कूल खोलने पे आमादा है, वहीं दूसरी तरफ जिला प्रशासन और patna के डीएम ने साफ साफ कह दिया है कि उसके पास अधिकार है कि वो विशेष परिस्थितियों का उपयोग करते हुए स्कूलों को बंद रख सकता है। patna में जो है स्कूल के मुद्दे पर patna जिला प्रशासन और शिक्षा विभाग आमना सामना है, आमने सामने है और उसी के बीच हम पहुंचे हैं बालक मध्य विद्यालय अदालतगंज patna में, जहां पे हम देखना, यहाँ पे क्लास एक, एक से आठ तक के कई स्कूलों का संचालन होता है। लेकिन ये देखिए क्ला ये आप देखिए हम इस वक्त एक स्कूल में मौजूद हैं। ये इसको ये क्लास आ, आ, क्लास जो है छः है और यहाँ पे आ, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो आखिरी जो क्लास हुई थी वो ग्यारह एक दो हज़ार दो हज़ार चौबीस को हुई थी, यानी ग्यारह जनवरी को आखिरी क्लास हुई थी। उसके बाद स्कूलों को बंद किया गया। क्लास छः और पाँच के बच्चे यहाँ पे पढ़ते हैं, लेकिन फ़िलहाल ये बंद है और चूँकि बच्चे नहीं आ रहे हैं, जो अभिभावक हैं उन्होंने अपने बच्चों को भेजना बंद कर दिया है। लिहाजा स्कूल तो खुले हैं, स्कूल के प्रिंसिपल, स्कूल के प्रधानाचार्य मौजूद हैं, शिक्षक मौजूद हैं, लेकिन बच्चे मौजूद नहीं हैं। उसी तरीके से एक और क्लास की स्थिति देखिए, मैं आपको दिखाता हूँ। ये जो क्लास है इसमें भी बच्चे जो है वो नहीं आ रहे हैं, पूरी क्लासरूम जो है खाली है। ये जो है यहाँ पे देखिए, ये बारह एक दो हज़ार चौबीस यहाँ पे सातवीं क्लास के बच्चे बारह जनवरी को आए थे, उसके बाद बच्चों ने आना बंद कर दिया। यानी बेंच डेस्क सारी चीज़ें मौजूद हैं, लेकिन बच्चे मौजूद नहीं हैं। तो कहा जा सकता है कि लगातार हो भीषण ठंड पड़ रही है, जिसके बाद जिला प्रशासन ने स्कूलों को बंद करने का आदेश दिया और अब जो है ये स्कूल बंद है और बच्चे जो है, जो सरकारी स्कूल के जो बच्चे हैं, जो क्लास एक से आठ तक के जो बच्चे हैं, वो यहाँ पे पढ़ाई के लिए नहीं आ रहे हैं। हम जिस स्कूल कैंपस में मौजूद हैं, यहाँ पे तीन स्कूलों का जो है वो संचालन होता है। राजकीय कन्या मध्य विद्यालय अदालतगंज वाटर टावर एक, दूसरा है बालक मध्य विद्यालय अदालतगंज patna दो, और दूसरा बालक मध्य विद्यालय अदालतगंज, और तीस, और तीसरा जो क्लास है वो है मध्य विद्यालय मीठापुर अशोक मार्केट तीन। यहाँ पे तीन स्कूल का बच्चे, तीन स्कूलों के बच्चे जो है उनकी एक बिल्डिंग में ही पढ़ाई होती है, लेकिन फिलहाल ठंड का असर है कि बच्चे जो है स्कूल नहीं आ रहे हैं। यानी क्लास एक से आठ तक में जो है वो उपस्थिति बिल्कुल नगण्य है।
और चूँकि patna डीएम का पिछले कई पिछले चार पाँच दिनों से लगातार ये लगातार निर्देश आ रहे हैं, लगातार जो तारीखें बढ़ाई जा बढ़ाई जा रही हैं स्कूल बंद करने के लिए, लिहाजा patna के जो स्कूल हैं, जो सरकारी विद्यालय हैं, जहां क्लास एक से आठ तक की पढ़ाई होती है, वहां बच्चे नहीं आ रहे हैं। कैमरा पर्सन फिरोज के साथ प्रीतम कुमार, kashish news, patna.